वेकम स्टूदेंस कैसी है आप स्टूदेंस आज हमारा जो चैप्टर है वन न्यूट्रेशन का है आप स्टूदेंस इस में जो पीज नमबर बान फॉर्टी के उपर जो है यह आपका स्मार्ट स्लेबस में नहीं है आपका स्मार्ट स्लेबस में है आपका स्मार्ट स्लेबस में है आपका स्मार्ट स्लेबस में है पीछला जितना भी आपके टॉपिक है वो आपके स्मार्ट स्लेबस में नहीं है स्क्राइ। जि ए हम लिए फिरी क्वान फॉर्टि झालब पोड़्ट हुड्स इन पूम इन अरोडूर प्रवाद इन अड़ार चार्ट बीजाव प्रवाद। इनू जुत अजी था जूर्ट इन क्रपिर अ लिए जय गुट एल्टोड़ इन शुट जुर्टिट इन। इन मेरे न्यूटरinsky होता है वह सिंट्रितबो Isis So tiger hypothesis लियूब होने, अबुटर्फ. अब यह यह कि न्यूटर्फ क्या होती है, वह एलिमन्ट, वह कंपॉट जो वह औरगेनिजिम्स उपटेन करता है, ताकि उस्से अनर्जी हांसल करें या अपनी body parts को synthesis करने के लिए इस्तिमाल करता है ठीक है तो सबसे पहला जो newtons आता है वो carbohydrates है carbohydrates are the basic source of energy for all animals तुमाम living organisms के लिए carbohydrates जो है वो क्या है source of energy है about half to two-third of the of the total calories every animals consumed daily are from carbohydrates केता है कि जो two of a third ठीक है जो हमें जो energy body के लिए चाहिए होती है वो तक्रीबन जो है वो energy जो है वो कहां से हांसल हो रही होती है carbohydrates है glucose is the most of a used carbohydrate for energy और glucose जो है इसका main source है carbohydrates का other useful carbohydrates are maltose, lactose, sacrose and starch ठीक है carbohydrates के यह फार्म आ रही है examples है glucose है उसके बाद maltose, lactose, sacrose and starch carbohydrates contain 4 kilo calories per grams अगर हम एक gram carbohydrate लेंगे तो उससे हमें 4 kilo calories जो है वो energy हांसल कर रहा होगी human get carbohydrates from the food like bread, pasta, beans, potatoes, bran, rice and cereals यह इसके sources है अपने underline करना है sources of carbohydrates जो है वो कौन-कौन सी है bread है, pasta है, beans, दाले वगरा आ जाती है, potatoes है, bran है, rice, चावल वगरा, सिर्गलेस वगरा, यह इसके क्या आ रहे है sources आ रहे है तो इसमें function उसका क्या आया कार्बोहाइट्रेट का यह परवाइट करते है energy और total जो हमारे तकरीबान two-third जो है वो हमें energy जो है वो कहांसे हांसल हो रहे है वो कार्बोहाइट्रेट्रेट्स आ रही है फिर उसकी example सा आपने बतानी है गुलकोज है, माल्डोज है, लेक्टोज है, सिक्रोज है और स्टार्ज है और फिर उसके बाद आपने sources की hiding दे देने है ठीक है उसके बाद जो है कार्बोहाइट्रेट्स आर दा मुस्ट कॉमन सोर्स ऑफ अनरजी, प्रोटीन एंडिपर्स और वाइटल बिल्डिंग कंपोनेर्स फॉर बाड़ी, बड़ दे कैन आलसो भी यूस वार अनरजी, कहता है सबसे जादा जो अनरजी है वो हम किसे अंसल करते है, कार्बोहाइट बाड़ी, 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 बाड इसके दिफरेंस बतार है, generally lipers containing saturated fatty acid are solid at room temperature, वह lipers जिनके अंदर saturated fatty acid होते हैं, वो room temperature पर क्या होते हैं, solid होते हैं, the lipers containing unsaturated fatty acid are liquid at room temperature, और लिपर्ट जिनके अंदर unsaturated fatty acid होते हैं, वो क्या होते हैं, room temperature पे लिखवट होते हैं, for example, इसके आदेगे butter contain nearly 70% of saturated, 30% unsaturated fatty acid, only on the other hand, sunflower oil contain nearly 75% unsaturated fatty acid, लिपर्ट अराचों ये इसके function आजाएंगे, लिपर्ट आज ये उसे फॉम मेमब्रेंस, sheet, surrounding neurons and certain hormones, ये इसके function आगए, कि वो membrane, जो किसको neurons को स्रॉंड का रही होती हैं, जिसको हम myelin sheet कहते हैं, उसको बनाने के लिए कामाँती हैं और इसके लावा, hormones को बनाने के लिए, लिपर्ट आजाएंगे अर्चारी एक्सक्रीम पार अगर एक ग्रैम लेंगे लिपर्स लेंगे तो उससे नाइन किलो कैलरीस अनर्जी पर्डूस होगी इंपर्टन सोर्स ऑफ लिपर्स इंकलोड मिल्क है, बटर है, मकहन, चीज, आइग्स, मर्टन, फिश, मस्टर सीर्स, कोकोनेर्ज, ट्रॉट्स yapt autoriggle धर्श there on its sources इनके लिपर्स fatty acid and cluster stimulate पे पिर उसके बाद उसके बाद आपने इसकी importance बतानी हैं, और फिर उसके बाद sources Saturated fatty acid can increase a person's cholesterol level Saturated fatty acid जिसको हमने कहा था Room temperature पे solid होती है कहते है इसके वज़े से cholesterol level जो होता है वो increase होता है and increased cholesterol level may eventually result in the clogging of arteries जिसके वज़े से arteries जो होती है वो बंद हो जाती है and ultimately heart disease और इस वज़े से heart की disease पैदाती है Saturated fatty acids जो है इसके वज़े से cholesterol level increase होता है जिसके वज़े से जो arteries होती है हून की जो नाली होती है उनके अंदर रकावट आ जाती है clock बंग जाता है जिसके वज़े से heart disease होती है स्टूर्ट कालिंशाला तना हम परोटीन्स करेंगे आप अपने carbohydrates उसकी यह निका पहले आपने importer's, examples और sources इसी तरह से liver's के आपने functions वगएरा राटी function of lippers वगएरा यह के इसके sources कौन कौन से हैं यह आपने करने हैं कि अदाफिस